अयो एकदम जबरदस्त और टेस्टी रसमलाई। और आप लोग जब ऐसा दबा के सेप देते हैं ना तो आपका मलाई फट जाता है ना, वो भी फटेगा बिल्कुल नहीं। अयो एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट गोला गोला रोला रोला बनेगा। अरे रसमलाई भी ऐसा कि बाजार को फेल, मतलब क्या है, सॉफ्ट है, स्पॉन्ज है, नरम है, जूसी है, टेस्टी है, स्वादिष्ट है, मतलब क्या है, मिलावट इसमें बिल्कुल भी नहीं। एकदम सही तरीका बताएगा और इजी जैसा बताएगा, और इजी है भी। तुम देखो तो देखो, सबसे पहले एक लीटर नचनिया का दूध लेने का, इसको पका पका के पका पका के सत्तर प्रतिशत करने का। अभी इसमें आप लोगों के पास केसर है तो ठीक है, नहीं तो क्या है एसेंस भी डाल सकते हैं, टेंशन लेने का नहीं, नहीं तो कलर भी डाल सकते हैं। इसमें चुटकी भर इलायची का पाउडर डालने का, सौ ग्राम चीनी डालने का, आपको ज्यादा खुजली तो ज्यादा डाल सकते हैं, और अपने जरूरत अनुसार ड्राई फ्रूट डालने का, आपको जैसा अच्छा लगता है वैसा। अब ये सबको अच्छे से मिक्स करके इसको पका पका के पूरा पचास प्रतिशत करने का और साइड पे रखने का। अभी एक दूसरे पतीले में डेढ़ लीटर दूध नचनिया का, इसमें जैसे ही उथल पुथल होगा ना, गैस को बंद करने का। अभी इसके अंदर विनेगर डालने का, नहीं तो नींबू का पानी भी डाल सकते हैं, पर जितना विनेगर लेगा ना उसका डबल पानी मिला के उसको दूध में डालने का और अच्छे से धीरे धीरे हौले हौले इसको चलाने का। इसको निकाल के कपड़े में छानने का और सारा पानी को अलग करके इसको एक दो बार ऐसा ठंडे पानी से धोने का। तो क्या है, थोड़ा खट्टापन जो होगा ना नींबू का, नहीं तो विनेगर का, वो चला जाएगा। पर हाँ, पानी को अच्छे से निचोड़ने का, थोड़ा बीड़ा पानी कुछ भी बचना नहीं मांगता। अभी हमको मलाई मिल गया। अभी इसको क्या है, ऐसा हाथ का जो ये हिस्सा है ना, इससे क्या है, मलाई को ऐसा घिसेगा ना तो मलाई में लम्स नहीं रहेगा। मतलब क्या है, जो छोटा छोटा दाना आता है ना वो सारा अच्छे से पिस जाना मांगता है। ऐसा मतलब नहीं कि ग्राइंडर में डाल के पीसने का, अयो हाथ से ऐसा पीसेगा ना तो अच्छा टेक्सचर आएगा। और हाँ, ज्यादा पीसने का भी नहीं, नहीं तो क्या इसमें से घी निकलेगा ना तो मुंह पे लगा के घूमने का। सात आठ मिनट पीसने का, ये सॉफ्ट हो जाएगा। अभी देखो आप लोग गलती क्या करते हैं, आप लोग ऐसा गोला गोला बनाने के बाद में आप लोग ऐसे ही दबाते हैं, ऐसा खुले हाथ से दबाने का नहीं। अच्छे से फिर से देखो ऐसा गोल गोल करने का और ऐसा बंद हाथ से इसको अंदर की तरफ ऐसा मुट्ठी करके दबाने का। हाँ, ऐसा हाथ को फैला के दबाएगा तो ऐसे ही होगा, अंदर की तरफ करके दबाएगा ना तो ये अच्छे से अपना शेप पकड़ेगा। ऐसा दो तीन बार ऐसा दबाएगा ना, आप लोग एक दो बार करोगे ना अयो हो जाएगा, टेंशन मत लो। फिर क्या साइड साइड का ऐसा रोल रोल करके सॉफ्ट सॉफ्ट कर देने का, ये थोड़ा हल्का प्रेस करके ये हो गया हमारा। और हाँ, इसमें मैदा भी नहीं, कॉर्नफ्लोर भी नहीं, कुछ भी नहीं, कोई मिलावट नहीं, खाली छेना से ये एकदम मस्त बनेला है। अभी देखो एक पैन में 800 सौ एम एल पानी और 200 ग्राम चीनी, इसमें चुटकी भर इलायची का पाउडर, नहीं तो क्या है आप लोग दो फटेला इलायची भी डाल सकता है, टेंशन लेने का नहीं। पर देखो मैं सच्ची बताता हूँ, ये दुकान वाले कुछ इलायची डालते नहीं, केसर डालते नहीं, ये लोग सारा काम एसेंस से करते हैं, इसलिए बोलता हूँ घर पे बनाने का अच्छा खाने का। मलाई का टिक्की एक एक करके इसमें डालने का, ढक्कन लगाने का, पूरा बंद नहीं करने का, आधा बंद करने का। और फिर क्या है, दस बारह मिनट बाद ढक्कन खोल के इसको एक एक करके पलटने का, फिर से ढक्कन लगाने का, मतलब टोटल बीस से पच्चीस मिनट इसको पकाने का। और फिर इसको पूरा ठंडा करने का, ठंडा करने के बाद में ये सारा मलाई में से चाशनी को निचोड़ के ये रस में डालने का जो पहले बनाया था। अभी देखो ये रसमलाई को चार से पांच घंटा बाद ही खाने का, ठंडा करके खाओ या ऐसे खाओ, मेरे को क्या, अयो फिर क्या रेडी बना के खाओ। और सच्ची बता रहे मार्केट से बहुत ज्यादा टेस्टी है। अरे अभी कौन आया?
वल्लाह हबीबी।
नहीं नहीं, इधर कोई बीबी नहीं है।
वल्लाह वल्लाह तुम्हारे घर से इतना अच्छा खुशबू आती कि हम तुम्हारे घर आने को मजबूर होती।
पर तुम हो कौन? भैया ये मेरा दोस्त है।